तो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से IGNOU helpdesk पर। दोस्तों काफ़ी टाइम से मैं वीडियोस नहीं बना रहा था, उसके लिए मैं सॉरी, और आगे मैं जो है अपडेट आपको करता रहूँगा नोटिफिकेशंस IGNOU के। सो, आज है तीस अक्टूबर दो हज़ार बीस और आज जो है हम तीन न्यू नोटिफिकेशंस के बारे में बात करेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, चलिए शुरू करते हैं इसको हम। पहला जो हमारा नोटिफिकेशन है वो ये है कि दिसंबर दो हज़ार बीस में जो एग्ज़ाम होने वाले थे वो अब ये पोस्टपोन हो चुके हैं और अब आपके जो एग्ज़ाम है वो फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी दो हज़ार इक्कीस में होंगे। तो यहाँ पर बहुत सारे अभी डाउट बहुत सारे लोगों के आ रहे हैं, तो यहाँ पर पहले मैं यहाँ पर तीन पॉइंट्स बता देता हूँ, उसके बाद हम डाउट्स के बारे में बात करेंगे। पहले तीन पॉइंट्स ये हैं कि एग्जामिनेशन फॉर्म की जो लास्ट डेट है और असाइनमेंट सबमिशन की जो लास्ट डेट है और प्रोजेक्ट इंटर्नशिप और फील्ड वर्क की जो लास्ट डेट है सबमिट करने की, तो उन सभी को यहाँ पर पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस कर दिया गया है। तो अब अब आप जो है आराम से ये सारी चीज़ें सबमिट कर सकते हैं। बात आती है अब यहाँ पर फोर फाइव सिक्स पॉइंट्स की, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फोर्थ पॉइंट में यहाँ पर ये बताया गया है कि वो स्टूडेंट जो कि टर्म एंड एग्जामिनेशन में अपीयर नहीं हुए थे जून दो हज़ार बीस में, और वो स्टूडेंट जो टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए रजिस्टर उन्होंने करा था दिसंबर दो हज़ार बीस वाले एग्ज़ाम के लिए, अब दोनों का ही एग्ज़ाम यहाँ पर फरवरी दो हज़ार इक्कीस में होगा। And their validity of registration, और साथ में ये भी बताया गया है कि अगर किसी का रजिस्ट्रेशन की मैक्सिमम वैलिडिटी जा रही थी दिसंबर दो हज़ार बीस में, ओवर हो रही थी, तो उनकी जो रजिस्ट्रेशन की वैलिडिटी है उसको भी यहाँ पर एक्सटेंड कर दिया गया है जून दो हज़ार इक्कीस तक के लिए। तो यहाँ पर आपको एक्सटेंड मिल रहा है छः महीने तक का लगभग, because यहाँ पर जो ये नोटिस है ये IGNOU की तरफ से आया है और ये डिसीजन IGNOU की तरफ से, सो इस वजह से आपको यहाँ पर एक्सटेंड करा जा रहा है आपका जो मैक्सिमम वैलिडिटी है। ठीक है, तो ये उन्हीं के लिए है जिनका दिसंबर दो हज़ार बीस में मैक्सिमम वैलिडिटी ओवर हो रही थी। ठीक है, अब बात आती है यहाँ पर फिफ्थ पॉइंट की। वो स्टूडेंट जो कि टर्म एंड एग्जामिनेशन जून दो हज़ार बीस में अपीयर हुए थे, सॉरी अपीयर मतलब उन्होंने एग्ज़ाम फॉर्म भरा था but could not appear in any or all the courses, लेकिन वो अपीयर नहीं हुए, वहाँ पर गए नहीं, एग्ज़ाम देने नहीं गए, बट उन्होंने एग्ज़ाम फॉर्म भरा था। ठीक है, और उन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया in any or all the courses. ठीक है, तो उनको यहाँ पर ऑटोमेटिकली जो है परमिशन मिल गई है कि दिसंबर दो हज़ार बीस का एग्ज़ाम वो दे सकते हैं। ठीक है, तो अब वो दिसंबर दो हज़ार बीस का एग्ज़ाम पोस्टपोन हो चुका है, तो अब उनके लिए भी यहाँ पर फरवरी दो हज़ार इक्कीस में ही एग्ज़ाम होगा। तो एक इन लोगों की बात करी गई है कि जिन्होंने एग्ज़ाम फॉर्म भरा था जून दो हज़ार बीस का बट अपीयर नहीं हुए थे, ठीक है, in any or all the courses. However the student who could not apply to appear, लेकिन वो स्टूडेंट जिन्होंने जून दो हज़ार बीस में एग्ज़ाम फॉर्म ही नहीं भरा था, तो उनको फिर दिसंबर दो हज़ार बीस का अगर एग्ज़ाम देना है तो उनको तो अपना फ्रेश जो है वो दिसंबर एग्ज़ाम फॉर्म भरना पड़ेगा, फीस उसको सबमिट करनी पड़ेगी डेढ़ सौ पर कोर्स के हिसाब से।
Six point ये बोला गया है कि वो स्टूडेंट जो कि टर्म एंड एग्जामिनेशन जून दो हज़ार बीस के लिए रजिस्टर करा था उन्होंने, ठीक है, और their examination fee shall be adjusted against the, और उन्होंने जो यहाँ पर एग्ज़ाम नहीं दिया था और वो जो यहाँ पर दिसंबर दो हज़ार बीस में एग्ज़ाम दे सकते हैं, उनकी जो फ़ीस है वो वहाँ पर आ, उनको नहीं देनी पड़ेगी, ठीक है, जिन्होंने एग्ज़ाम फॉर्म जून में भरा था और दिसंबर में देना चाहते थे, तो ठीक है, तो उनको फ़ीस सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर ये पॉइंट्स यहाँ पर कुछ थे, तो आपको उम्मीद करता हूँ समझ में आए होंगे। डाउट हो तो यहाँ पर आप कमेंट में पूछ सकते हैं। अब इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर दो और नोटिफिकेशन के बारे में, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सेकंड नोटिफिकेशन ये है कि जो असाइनमेंट सबमिशन के लिए यहाँ पर आर सी दिल्ली वन ने, मतलब मोहन कॉपरेट ये रीजनल सेंटर पड़ता है बदरपुर रोड के पास दिल्ली में, तो यहाँ पर इन्होंने ये बोला है कि इन्होंने एक लिंक दिया है जिसमें कि आप ऑनलाइन सबमिशन कर सकते हैं। और रीजनल सेंटर के लिए इन्होंने बोला था कि आप ऑफलाइन भी भर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर सभी के लिए बोला गया है, बट यहाँ पर आर सी वन ने यहाँ पर बोला है कि आप जो है अब हार्ड कॉपी को अब ऑफलाइन जो है यहाँ पर नहीं भरेंगे, because वहाँ पर बहुत सारे बच्चे जो है वहाँ पर जा रहे थे, तो ये कुछ वजह होगी, तो उन्होंने यहाँ पर सस्पेंड कर दिया गया है, डिसकंटिन्यू कर दिया गया है फर्दर ऑर्डर तक, ठीक है। तो अब आप जो है इसको ऑनलाइन ही सबमिट कर सकते हैं अपने जो असाइनमेंट्स हैं उनको, ठीक है। तो यहाँ पर मैं नोटिफिकेशन आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दूँगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तीसरा जो नोटिफिकेशन हमारा, तीसरा नोटिफिकेशन you जी सी की तरफ से है कि आपका जो ऑनलाइन जो मतलब जो भी आपके प्रोग्राम्स हैं, आपको एडमिशन लेना था, तो उसकी जो लास्ट डेट है वो यू जी सी ने ही तय करी थी कि इकतीस अक्टूबर दो हज़ार बीस तक कर दी जाएगी और इसके बाद नहीं करी जाएगी, बट इस इसको एक्सटेंड कर दिया गया है तीस नवंबर दो हज़ार बीस तक आप जो है आप एडमिशन ले सकते हैं IGNOU में या किसी भी इंस्टीट्यूशन में ऑनलाइन तरीके से, ठीक है। तो आपको जो है यहाँ पर IGNOU की वेबसाइट पे भी ये नोटिफिकेशन दिख जाएगा आने वाले दिनों में। सो ये थे यहाँ पर कुछ अपडेट्स, और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर ज़रूर कर दें, एंड मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक के लिए टेक केयर।